Motilal Nehru. जन्म 6 मई 1861 मृत्यु 6 फरवरी 1931। Motilal Nehru का जन्म आगरा में हुआ था। उनके पिता का नाम गंगाधर था। वह पश्चिमी ढंग की शिक्षा पाने वाले प्रथम पीढ़ी के गिने चुने भारतीयों में से थे। वह इलाहाबाद के म्योर केंद्रीय महाविद्यालय में शिक्षित हुए किंतु बी शून्य ए शून्य की अंतिम परीक्षा नहीं दे पाए। बाद में उन्होंने कैम्ब्रिज से बार एट लॉ की उपाधि ली और अंग्रेजी न्यायालयों में अधिवक्ता के रूप में कार्य प्रारंभ किया। Motilal Nehru की पत्नी का नाम स्वरूप रानी था। जवाहरलाल नेहरू उनके एकमात्र पुत्र थे। उनके दो कन्याएँ भी थीं। उनकी बड़ी बेटी का नाम विजयलक्ष्मी था, जो आगे चलकर विजयलक्ष्मी पंडित के नाम से प्रसिद्ध हुई। उनकी छोटी बेटी का नाम कृष्णा था, जो बाद में कृष्णा हठी सिंह कहलाई। लेकिन आगे चलकर उन्होंने अपनी वकालत छोड़ दी थी। डकर भारत का स्वतंत्रता संग्राम में कार्य किया था। 1923 में उन्होंने देशबंधु चितरंजन दास के साथ कांग्रेस पार्टी से अलग होकर अपनी स्वराज पार्टी की स्थापना की। 1928 में कोलकाता में हुए कांग्रेस अधिवेशन के वे अध्यक्ष चुने गए। 1928 में कांग्रेस द्वारा स्थापित भारतीय संविधान आयोग के भी वे अध्यक्ष बने। इसी आयोग ने नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। Motilal Nehru ने इलाहाबाद में एक आलीशान घर बनवाया और उसका नाम आनंद भवन रखा। इसके बाद उन्होंने अपना पुराना वाला घर स्वराज भवन कांग्रेस दल को दे दिया। Motilal Nehru का 1931 में इलाहाबाद में निधन हुआ। नेहरू परिवार के दिल्ली में सबसे पहले पूर्वज राज कौल थे।